नमस्कार दोस्तों, फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आप देख रहे हैं हमारा pathlabs चैनल, मेरा नाम है मनीष कुमार। तो दोस्तों, जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करें। तो आज हम बात करने वाले हैं कि अपना HbA1c जो test होता है, जो शुगर के लिए कराया जाता है, उसकी जो रिपोर्ट्स आपकी आती हैं तो उसको आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपकी रिपोर्ट में क्या आया है, उसकी वैल्यू को कैसे आप रीड कर सकते हैं, यानी कैसे देख सकते हैं। और जो पहले अपना HbA1c का रिपोर्ट आता था उसमें सिर्फ एक वैल्यू आती थी कि आपका HbA1c जो है 5.3 है, 4.9 है, 7.3 है, लेकिन अब उसके साथ एक शुगर वैल्यू भी आती है, तो उसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाता है कि वो वैल्यू फास्टिंग है, पीपी है या रैंडम है, क्या है। तो सारी चीज़ें वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपको मैं बताऊंगा कि वो रिपोर्ट आपको जो है कैसे रीड करनी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो HbA1c test है वो किस लिए कराया जाता है। देखिए, HbA1c test जो है, जिस भी पेशेंट को शुगर होती है तो एक थ्री मंथ्स की एवरेज आती है, यानी कि तीन महीने पहले की जो शुगर एवरेज है उसको चेक करने के लिए। यानी कि अभी जैसे कि जुलाई चल रहा है तो तीन महीने पहले तक आपकी जो शुगर एवरेज थी वो क्या चल रही थी पर डे के हिसाब से, तो ये चेक करने के लिए डॉक्टर जो है HbA1c test कराता है। और इसके बारे में बता दूं, ये जो है HbA1c test blood का ही test है, इसमें आपको कोई फास्टिंग वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, यानी कि ये test आप कभी भी करा सकते हैं पूरे दिन में, किसी भी टाइम, चाहे आपने खाना खाया है, चाहे आप फास्टिंग में है, चाहे आपने दो घंटे पहले खाया है, उससे कोई इशू नहीं है, आप ये test कभी भी करा सकते हैं। तो इसके लिए फर्स्ट पॉइंट हो गया कि आपको फास्टिंग की जो है रिक्वायरमेंट नहीं है। और सेकंड जो है इसमें हम बात करने वाले हैं कि इसकी जो वैल्यू है वो किस तरह से आती है, आप उसको कैसे रीड कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें क्या है कि जैसे कि HbA1c दिया हुआ है, अभी मैं आपको एक डमी रिपोर्ट दिखा रहा हूँ एक पेशेंट का, जिसमें HbA1c दिया हुआ है, वैल्यू जो रिजल्ट आया है, जहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है, इसके नीचे जो वैल्यू आई है आपकी HbA1c की वैल्यू ये है 5.5, यानी कि जो पेशेंट की जो एवरेज वैल्यू है 4 से लेके 5.60, ये नॉर्मल रेंज है, यानी कि 4 से लेके 5.60 तक इसके बीच में अगर ये वैल्यू आती है तो ये नॉर्मल है, यानी कि आपको पिछले तीन महीने में कभी भी आपका जो शुगर लेवल है वो बढ़ा नहीं है ना कम हुआ है, वो एक नॉर्मल रेंज में चल रहा है। अभी इसके नीचे जो एक वैल्यू आती है वो आ रही है जो एक एवरेज वैल्यू होती है ट्रिपल वन, यानी कि पिछले तीन महीने से जो एक एवरेज निकाल निकाली जाती है, जो मशीन में ही ऑटोमेटिक एक वैल्यू निकलती है जब आपका test लगता है कि आपकी पिछले तीन महीने से जो एवरेज है वो 111 के आसपास चल रही है, यानी कि 110, 108, 112, 115, 108, तो उसकी एक कैलकुलेशन करके मशीन निकालती है कि आपकी जो वैल्यू है वो 111 है।
तो ये जो आपकी वैल्यू है ये पर डे की एक एवरेज शुगर शो करती है कि जो एवरेज वैल्यू है वो 111 चल रही थी। ये फास्टिंग नहीं है, ये पीपी नहीं है जो खाना खाने के बाद करते हैं, ये रैंडम नहीं है, तो ये एक एवरेज वैल्यू है। तो इस तरह से आप इस रिपोर्ट को रीड कर सकते हैं। हमेशा ध्यान रखें जब भी आप test कराते हैं अपनी फाइनल रिपोर्ट ही कलेक्ट करें। जैसे रिपोर्टिंग स्टेटस यहाँ पे दिया हुआ है तो उसको चेक कर लें वो फाइनल है या इंट्रीम है। इंट्रीम का मतलब होता है कि वो रिपोर्ट जो है वो आपकी हाफ रिपोर्ट्स जो होती है वो आधी रिपोर्ट आपको दी गई है, तो उसको पूरा आप कलेक्ट करें। तो वैल्यू आपको समझ में आ गई। अब कई पेशेंट की आती है 7.3, तो वो इस रेंज से बाहर हो जाती है, यानी कि आउट ऑफ रेंज होती है। तो उसके नीचे आप चेक करना जो आपकी एवरेज शुगर है वो भी बढ़ी हुई मिलेगी, 200-300 के आसपास मिलेगी। तो वो डायबिटिक पेशेंट होते हैं जिनमें ये इस तरह से वैल्यू बढ़ी हुई आती है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप मैंने जैसे शुगर के बारे में बताया, तो वीडियो अपने जो फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट एक अच्छे से टॉपिक पे, अच्छी सी वीडियो पे। आपका कोई सजेशन हो किसी वीडियो या test के बारे में तो वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।